नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे 28 सितंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है मंगलवार का है, कृष्ण पक्ष की सातवीं तिथि है, नक्षत्र मृग है, योग व्यतिपात है। दिन का जो करण है वो बव है और जो रात का जो करण है वह बाल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट से लेकर एक बजकर तिरालीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से लेकर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर सत्रह मिनट से लेकर चार बजकर सैंतालीस मिनट तक। यमगंड काल सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट से लेकर दस बजकर सैंतालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा वृषभ राशि में भ्रमण कर रहा है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद यह चंद्रमा मिथुन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा उसके बारे में अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। आज का जो दिन है बहुत ज़्यादा बिजी डे आपके लिए साबित हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप कर सकते हो। किसी को अगर कोई कमिटमेंट देनी है, प्रोमिसेस करना है तो वो आज के दिन आप कर सकते हो। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या अपने व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। जो व्यक्ति जॉबलेस है उनको जॉब मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार अगर आज के दिन आपका कोई इंटरव्यू वगैरह है तो भी वो सफल होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। उसी प्रकार अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन होगा खास करके फाइनेंशियल फ्रंट पर, मतलब आर्थिक स्तर पर काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज का जो दिन है आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी आप दोनों में हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। पैसे के मामले में कुछ अच्छे लाभ या फिर इन्वेस्टमेंट होने की भी संभावना आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद ये चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है। आज आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। पिछले दो ढाई दिनों से जो भी छोटे मोटे बातों को लेकर स्ट्रेस या टेंशन आ रहे थे वो काफ़ी मायनों में आज के दिन नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार घर के जो लोग होंगे उनके साथ भी आज आपकी जो हार्मनी है, कम्युनिकेशन है, वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। उसी प्रकार अगर आपको नया घर वगैरह लेना है, वास्तु के बारे में कुछ काम करना है, तो भी आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है काफ़ी बिजी डे आपके लिए साबित हो सकता है। घर के जो लोग होंगे उनके साथ कई बार घूमना फिरना भी हो सकता है। घर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपकी हारमोनी भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। जो भी महत्वपूर्ण काम जो कि ट्रैवलिंग से रिलेट करने वाले हैं वो आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो। उसी प्रकार अगर आपको अब्रॉड वगैरह जाने की कोई संभावना है तो या फिर उसके संदर्भ में आप प्रयत्न कर रहे हो तो आज का जो दिन है उसके बारे में आपको कुछ अच्छी बातें या फिर खबर दे सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप और आज सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है बहुत अच्छा और शुभ फलदायी होगा। प्रत्यक्ष लाभ आज के दिन आपको मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है।
जो लाभ आपको नहीं मिल रहे हैं कि पिछले कई दिनों से आप उसके बारे में सोच रहे हो, तो उस प्रकार के लाभ आज के दिन आपको मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, उनके साथ बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो काफ़ी अच्छा दिन है आपका, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे आज आपकी काफ़ी अच्छी जमेगी। उसी प्रकार आपके काम की एप्रिसिएशन भी देखी जाएगी। कुछ अच्छे लाभ आज के दिन आपको मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बनती है। आज आपका जो मूड होगा वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी महत्वपूर्ण काम है जो कि बहुत बड़े है, पिछले कई दिनों से नहीं हो रहे और आपके दिमाग में उसके बारे में बहुत ज़्यादा साशंकता है, तो वो जो बात है वो आज के दिन आप उसके बारे में सोच सकते हो या फिर शुरुआत भी कर सकते हो। कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छे रिजल्ट्स आज के दिन आपको मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। आज आपका कॉन्फिडेंस जो लेवल है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो जो भी महत्वपूर्ण काम है आज आप हाथ में ले सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बनती है। आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ मुलाकात हो, मुलाकात हो सकती है, गपशप हो, हो सकती है, कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आप दोनों में जो कम्युनिकेशन है वो भी काफ़ी अच्छा दे, देखा जाएगा। उसी प्रकार जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर की जो परिस्थितियाँ जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से दिखाई देगी। आपके काम की एप्रिसिएशन भी होती हुई नजर आएगी। अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब मिलने की भी संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। तो काफ़ी अच्छा दिन है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो जो मकर राशि के व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रहे काफ़ी दिनों से, तो उनके लिए आज का जो दिन है बहुत अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। जॉब मिलने की संभावना आज के दिन काफ़ी अच्छी बनती है। उसी प्रकार किसी प्रकार की इंटरव्यू या फिर परीक्षा है तो भी आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। जहाँ पर आप काम करते हैं वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे उनसे आज आपको मदद भी काफ़ी अच्छी मिल, मिलेगी। अगर आपके आपने मन में कुछ नई बात ठानी है, कोई नया प्रस्ताव या फिर विचार आपके सामने है तो वो भी पूरे होने की संभावना या फिर उसके संदर्भ में कुछ शुभ फलदायी जो बातें हैं वो उभर कर आज सामने आ सकती है। तो आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज आपका जो मूड है, आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उसके संदर्भ में भी कुछ अच्छी बातें आज आपके सामने आ सकती है। आप दोनों में जो केमिस्ट्री है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, हारमोनी भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की भी संभावना है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। तो दिन बहुत ही अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह सात बजकर चौदह मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज के दिन आप थोड़ा आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। उसी प्रकार अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आप दोनों में जो केमिस्ट्री है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आपके जो घर के लोग होंगे उनके साथ आज आपकी जो हारमोनी है या फिर विचार है वो भी काफ़ी अच्छे देखे जाएंगे। तो दिन बहुत ही अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
तो दोस्तों, ये था दिनांक 28 सितंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।